हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं UP Cooking Hindi. तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ जो शेयर करने वाली हूँ शिमला मिर्च का भरता, जो कि बहुत आसानी तरीके से बनता है और ये बहुत अलग रेसिपी है और बहुत अलग तरीका से मैं आपको बनाना सिखाऊंगी, बिल्कुल नए तरीके से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इसे बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने आलू लिए हैं, देख सकते हैं आप, बॉयल आलू लिया था मैंने। इसी के साथ मैंने 4 शिमला मिर्च लिया है। 4 शिमला मिर्च में आपके 8 जो होते हैं वो भरते हो जाएंगे और बहुत इजीली तरीके से बन जाएगा ये। यहाँ पे मैंने जो है एक प्याज लिया था, चॉप करके काट दिया था। एक टमाटर लिया है, इसको भी मैंने हल्का पतला पतला जो है काट दिया था। यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया था और साथ में हरी मिर्च भी ले ली थी। आप इसे स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट इसको मैं काट देती हूँ। तो यहाँ पे जो है मैंने काट के बिल्कुल रेडी कर लिया है और इसमें से एक एक टुकड़े आपको काट देने हैं, यानी कि एक में से 2 टुकड़े ही सिर्फ आपको निकालने हैं। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, ये देख सकते हैं आप, मैंने जो अंदर का जो बीज होता है उसे भी अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है। एक दो बीज रह जाए तो भी चलेगा, कोई बात नहीं है, लेकिन आप अंदर तरीके से अच्छे से साफ़ कर लीजिए इसे। अब जो है यहाँ पे मैंने बॉयल आलू लिए थे, इसे जो है हम अच्छे तरीके से इसको मैश कर देंगे। मैश करने के बाद देख सकते हैं आप, मैंने जो है बॉयल आलू को जो है अच्छे से मैश कर दिया है और बिल्कुल अच्छे से मैंने इसको मैश कर दिया है। अब जो है इसे हम भून लेते हैं। तो सबसे पहले भूनने के लिए यहाँ पे मैंने जो है एक पैन लिया है, पैन में मैंने तेल डाल दिया था। इसी के साथ 1 चम्मच मैंने यहाँ जीरा डाल दिया है और जीरे के साथ थोड़ा सा मैंने हींग डाल दिया है। हींग डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और जब तक कि जीरा अच्छे से भून के रेडी नहीं हो जाता तब तक के लिए जो है हम इसमें और कुछ भी नहीं डालेंगे। तो ये ब्राउन कलर का हो चुका है। अब यहाँ पे जो मैंने हरी मिर्च और लहसुन अदरक का पेस्ट रखा था इसे भी जो है इसमें हम डाल देंगे और डालने के बाद जो है आपको धीरे धीरे करके आपको मिक्स कर देना है जब तक कि ब्राउन कलर का ना हो जाए। यहाँ पे मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पे जो है इसको अच्छे से ब्राउन होने तक भून लिया है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल धीरे धीरे करके आप भूनिए तो ये ब्राउन हो चुका है। अब जो है इसमें हम सबसे पहले जो है डाल देंगे टमाटर, जो कि मैंने काट के रखे थे टमाटर, वो टमाटर जो है हम इसे डाल देंगे। और टमाटर डालने के बाद कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जैसे कि 1 चम्मच मैंने जीरा पाउडर डाला है। इसी के साथ यहाँ पे मैंने जो है आधी चम्मच काली मिर्च डाली है और इसी के साथ यहाँ पे मैं डाल रही हूँ गरम मसाला, जो कि 1 चम्मच मैंने गरम मसाला लिया था। और यहाँ पे जो है आधी चम्मच जो है मैं यहाँ पे ले रही हूँ हल्दी पाउडर और यहाँ पे आधा चम्मच मैंने नमक लिया है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे इसमें।
और बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे इसको हम भूनेंगे जब तक ये भून के हमारा रेडी नहीं हो जाता। तो देख सकते हैं आप बिल्कुल भून के हमारा रेडी हो चुका है। अब जो इसमें हमने आलू को मैश करके रखा था उसे हम डाल देंगे और डालने के बाद आपको बिल्कुल धीरे धीरे करके इसको सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। गैस का फ्लेम आप लोगों को बिल्कुल मीडियम ही रखना है। तो देख सकते हैं आप जो आलू है वो अच्छे से मैश हो चुकी है इसमें और ये जो है हमारा बहुत अच्छा सा इसका कलर भी आया है। और बिल्कुल लो फ्लेम पे जो है इसे आप भूनिए जब तक भूनिए जब तक कि आलू अच्छे तरह से भून के रेडी नहीं हो जाते, क्योंकि सबसे अच्छी चीज़ इसमें यही होती है कि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आना चाहिए, तभी जो है हमारा भरता अच्छा लगता है शिमला मिर्च का। तो यहाँ पे आलू भून के रेडी हो चुकी है, इसे ठंडा होने के लिए हम छोड़ देते हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए जो है मैंने काट के इसे रखा था और इसमें जो है थोड़े थोड़े करके आपको बिल्कुल चुटकी चुटकी भर जो है आपको इसमें नमक डालने हैं, यानी बिल्कुल थोड़े थोड़े सारे में जो है आपको नमक डालना है। नमक से ये हो जाएगा, नमक से अंदर से और बाहर से दोनों तरह से जो है ये अच्छी तरह से हमारे जो है पक जाएंगे। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कि जो सारे में मैंने नमक डाल दिया है। नमक डालने के बाद सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है इसके अंदर थोड़े थोड़े करके हमें तेल भी डालने हैं। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल थोड़े से चम्मच में जो है तेल लिया है, जिसे मैं एक चम्मच लूँगी तो मैं दोनों में डालूँगी, यानी कि आप लोगों को बिल्कुल थोड़े थोड़े करके हल्के हल्के ऑयल डालने हैं। इसमें कोई भी आप ऑयल डाल दीजिए, ज़रूरी नहीं कि आप एक ही ऑयल डालिए, आप इसमें कोई भी ऑयल डाल सकते हैं। इससे ये होगा कि ये जो हमारे भरते हैं अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से अच्छे से पक जाएंगे और बिल्कुल एक अच्छा सा जो है इसका टेक्सचर बन जाएगा। तो देख सकते हैं आप बिल्कुल हमारा जो भरता है वो रेडी हो चुका है। अब जो है इसे हम एक पैन लेंगे। तो चलिए फटाफट जो है इसे हम पैन में डाल देते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए मैंने जो है एक पैन लिया है, इसी के साथ मैं इसमें बिल्कुल थोड़े से यानी कि 2 चम्मच मैंने तेल डाले हैं। और तेल डालने के बाद जो है आपको बिल्कुल फ्लेम को जो है मीडियम रख देना है और इसे एक एक करके बिल्कुल इसी तरह से जैसे मैं आप लोगों को डाल के दिखा रही हूँ ऐसे ही करके आप लोग डाल दीजिए। एक ही बार में सबको डाल दीजिए थोड़े थोड़े करके। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो 2 बार में बनाइए। तो यहाँ पे देखिए मैंने डाल दिया है, इसे पानी के छींटे दे देने हैं। तो यहाँ पे मैंने पानी के छींटे भी दे दिए हैं। इसे ढक के हम छोड़ देते हैं। इसे लगभग 5 से 6 मिनट ढक के छोड़ देंगे। इसके बाद जो है आप बीच में चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा 5 मिनट हो चुका है, मैं निकाल के देख लेती हूँ। तो देख सकते हैं आप बहुत अच्छे तरह से ये जो है पक चुके हैं। पकने का यही कारण है कि उसके अंदर जो है आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा हल्का सा ये पानी छोड़ चुके हैं और हल्का सा ब्राउन कलर में इन लोगों का कलर चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को थोड़ा सा नज़दीक से दिखाती हूँ, बहुत अच्छे तरीके से पक चुके हैं।
हल्का हल्का सा इसका कलर जो है अंदर से चेंज हो जाता है क्योंकि ब्राउन शेप में इसका कलर जो है आ जाता है। तो चलिए फटाफट इसमें स्टफरिंग इसकी भर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख लीजिए मेरा जो आलू का स्टफरिंग था वो बिल्कुल अच्छे से तैयार है। अब मैं जो है इसमें आप लोगों को भर के दिखाती हूँ और ऐसे आप बना के खाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है। और इससे एक फ़ायदा होता है, जो स्टफरिंग होता है वो गीला नहीं होता है। तो चलिए यहाँ पे मैंने जो है इसे ले लिया है और लेने के बाद एक चम्मच मैंने ले लिया है। और इसे जितना ही आप अंदर दबा दबा के भरेंगे उतना ही अच्छा से इसका टेस्ट और इसका जो है अंदर तक ये जाएगा और खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे आप देख लीजिए मैंने जो है भर लिया है और सारे में मैंने भर के बिल्कुल रेडी कर लिए हैं। देख सकते हैं आप इसका कलर जो है कितना प्यारा लग रहा है और बहुत अच्छे तरीके से हमने इसमें दबा दबा के भरे हैं। और इससे जो है आलू जो हमारा है वो गीला नहीं होगा, बिल्कुल स्टफरिंग जो है सेफ रहेगा। तो चलिए फटाफट इसको हम फटाफट से बना लेते हैं। तो एक पैन यहाँ पे मैंने लिया है, जो वही तेल था उसी में इसको जो है हम थोड़े देर के लिए लगभग से 5 से 2 मिनट के लिए हम इसे फिर से ढक के छोड़ देंगे। और हाँ, इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि पानी के हल्के हल्के ऊपर से छींटे आप ज़रूर दीजिएगा, तभी जाके जो है ये अच्छे तरीके से अंदर से और बाहर से दोनों तरह से पकेंगे। तो यहाँ पे जो है मैंने देख सकते हैं आप थोड़े थोड़े जो है पानी के इसको ऊपर से छींटे दे दिए हैं। पानी के छींटे यहाँ पे मैंने दे दिए हैं और बहुत अच्छे से जो है ये हमारे अंदर से जो पकना स्टार्ट हो चुका है। तो चलिए हम फटाफट इसे ढक देते हैं और आपको बिल्कुल ऐसे ही तरह से इसको आपको ढक के छोड़ देना है। लगभग 5 से 2 मिनट के लिए आपको ढक के छोड़ देना है। तो यहाँ पे मेरा 5 से 2 मिनट हो चुका है, इसे निकाल के देख लेते हैं और बहुत अच्छे तरीके से अंदर से बाहर से पक चुके हैं। तो आशा करती हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही रेसिपी लाती रहूँ। आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा।